वन नाम का एक लड़का था जो कि कोलेज में सबसे पैसे वाला था सारे कोलेज की लड़किया उस पर मरती थी एक दिन रोज नहीं उसके पास आती है और वो उससे बात करना चाहती है तो उससे हाई अलो करती है और उसके पास महाँ पर खड़ी हो जाती है लेकिन रोज उसको लास्ट तक तो इस तरह का cartoon video create करने के लिए simply आपको दो एप की ज़रत पढ़ने वाली है जो कि आपको play store से आसानी से मिल जाएंगे तो सबसे पहले है तो आपको अपना play store यहाँ पर open कर लेना है image search main से हम यहाँ पर पीछे का background और bike वाले png यहाँ पर लेंगे उसके बाद जो दूसरा app वो है chromatons chromatons को भी यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर chromatons का यह वाला app यहाँ पर मिल जाएगा आपको यहाँ से इसको भी यहाँ पर download कर लेना है तीनो app डाउनलोड हो जाए तो उसके बाद आपको क्या करना है सबसे पहले तो image search main को open कर लेना है image search main को open करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको इस तरह का interface देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको एक search बार मिलेगी search बार में आपको अपने background को यहाँ पर लेना है तो background को search करना है कीसे search करेंगे उसके लिए देखिए आप यहाँ पर आपको search करना है मैं हाँ आप search करता हूँ cartoon college background college background तो cartoon college यहाँ पर को parfait Door Day आपको यहाँ प्श पहसंद दो यहाँ पर आपकी college डाउनलोड हो जाएगी, माली जी यह वाले आपको डाउनलोड करना है, तो इस हेरो पर क्लिक किया, और यह आपकी gallery में save हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पर देखे, दोबार से आपको image search में को open करना है, और यहाँ पर आपको search करना है, bike png cartoon, तो इस तरह सापको यहाँ पर search करेंगे, bike png cartoon, तो यहाँ पर देखे, बाइक कुछ इस तरह कि यहाँ आपर आजाएगी, अब इस सेरो वाल निसान पर इसको click करके, डाउनलोड कर लेना है, अब इसका background आपको remove कर लेना है, remove करने के बाद आपको simply अपने rating software पर जाना है, और rating software पर जाकर पहले तो अपने background आपर अच्छे से सेट कर लेना है, तो यहाँ पर देखे, मैंने काइन मास्ट को open कर लिया, open करने के बाद यहाँ पर create पर click करना है, और 16 no की ratio select कर लेना है, 16 no की ratio जैसे से आप select करेंगे, तो इस तरह का यहाँ पर interface देखने को मिलेगा, अब आपको क्या करना है, अपना जो background आपने डाउनलोड किया था, उस background को यहाँ पर लेकर आना है, तो मैंने देखी यहाँ पर अपना college का background यहाँ पर ले लिया, उसके बाद यहाँ से इस line को पकड़ कर आगे के और drag करेंगे, तो यहाँ पर save, यह इसकी length लंबी हो जाएगी, उसके बाद यह जो payment and zoom को option दिया वाँ, इस पर click करना है, और यह जो बराबर करने सान है, इस पर आप click करेंगे, तो अपना college को इस पर इस तरह से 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 रेना है, बीऑने के बाद खया अपर लेर पे जाना है, बीडिए पर आपनी B Lake रहती जाना है और यहाँ रिदा जो सीपरत बाइक को यां पर ले आना है, तो देखें, मेरी bike यहां पर इस तरह से आ चुकिए यहां पर बाईक आ चुकिए, अब इसकी length को आपको जसे मतलि से मान जी से इसको बढना ह— इसको kamu बढ़ा हब हसकते हैं और इसको यहां पर इस तरह से खड़ी कर देना है उसके बाद यहां पर देख़े, वायक की लेंट को भी आपको इस तरह से बड़ा लेना है, उंग्ली से पकड़ कर ऊसके खीचेंगे, तो इसकी लेंट की बढ़ जाएगी, यह हो घाएगयो मारा इस तरह से यह एक चार क्रेक्च्र आपको मिल जाएंगे आपको चार क्रेक्च्र एक लड़कियाका जो कर्एक्टर उप्शन है उच्पर जाना है तो यह पर लिखावा है मैं वन में टू वह साहे में मान्वण नू आप ले सकते हैं उसके बाद यो तीन character बचे इसको यहां पर नन कर देना है जो चोता character है वो मैं आपको खुद दूँगा, कैसे दूगा वह भी मैं आपको बता दूगा, कैसे मिलेगा आपको अब इसको यहां पर इस character के आप इस तरह से रख लेना है उसके बाद इस plus वाले icon पर क्लिक करना है और इसको यहां पर animation तयार करना है अब यहां पर देखे कुछ इस तरह का यहां पर interface देखने को मिलेगा अब आपको यहां पर by default जो move होता है उसमें idle रखना है और जो move first होता है उसमें आपको क्या करना है यहां पर setting तो आपको को यहां पर नीचे जाएंगे तो यहां पर setting idle आपको मिल जाएगा setting idle हो गया देखे setting idle यहां पर हो चुका है अब इसका background आपको change करना है background change करने के लिए जो background वाला option है इस पर click करना है और यहां से इसको green background कर देना है उसके बाद आपने जो screen recorder app डाउलोड किया था, उस screen recorder app को यहाँ पर own कर लेना है, उसके बाद यह recording वाला option है, इस पर click करना है और यहाँ से कर देना है cancel cancel करने के बाद इस character पर एक बार उंगले से touch कर देना है, जैसे आप touch करेंगे तो यह अपनी sitting वाली position में आजाएगा, अब आपको screen recorder app से screen recording को कर लेना है, screen recording आप जितनी minute की चाहिए, उतनी minute की कर सकते है अब जब आपकी screen recording हो जाए, उसके बाद उसको save कर लेना है, save करने के बाद आपको क्या करना है इसको यहाँ पर, यह जो chromatones का यहाँ पर logo दिख रहा है इस पर click करके यहाँ से कर देना है, cancel cancel करने के बाद okay करेंगे, तो यहाँ से सारे option वापर आ जाएंगे अब आपको क्या करना है, इस character वाले option पर जाना है जो कि आपको यहाँ पर add करना है, अब आपको यहाँ पर भी add करने का option होता है यहाँ पर add नहीं करना, आपको करना है, आपको ASP वाले option पर अपन करना है अब यहाँ पर लिखावा है, enter character name और keycode तो जो मैं आपको keycode और name दूँगा उसको यहाँ पर enter कर देना है अब आपको यहाँ पर name डालने के बाद import पर click करेंगे, तो आपको character यहाँ पर आजाएगा अब यहाँ पर OK पर click कर देना है, उसको एक add आएगा, उसको watch करने के बाद उसको remove कर देना है अब यहाँ पर character यहाँ पर आ चुका है, यह character मेरा गल्ति से यहाँ पर add हो गया बागी यह वाला character मेरा यहाँ पर आ चुका है, अब यहाँ पर आपको इसका animation त्यार करना है उसके लिए देखिए, आप प्लस वाल icon पर click करना है और यहाँ पर default move मेरा आपको यहाँ पर जो default move है, उसमें anim 1 रखना है और यहाँ पर walking, talking यहाँ पर कुछ भी नहीं बताता है आपको यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर set करना है कि कौन सा walking है और कौन सा talking है तो यहाँ पर देखिए, anim 9 पर आप click करेंगे, तो यहाँ पर आपका character यहाँ से चलने लग जाएगा उसके बाद यहाँ पर देखिए, दूसरा कोई anim 4 पर click करेंगे, या फिर anim 3, anim 2 पर कुछ ऐसा यहाँ पर पता नहीं है कि कौन सा talking करेगा, यह देखिए, talking हो गया उसके बाद यहाँ पर anim 4 पर click करेंगे, तो idle हो गया, अब आपको यहाँ पर इसका screen recording करना है, वह recording वाले option पर click करना है और pop-up आया गों उसको cancel कर दिना है, जैसे यहाँ पर देखिए, pop-up आया cancel किया और यहाँ पर touch करेंगे, तो आपको character इस तरह से चलने लग जाएगा, फिर से इस इस पर touch करेंगे, talking करने लग जाएगा, फिर से इस इस पर touch करेंगे, तो idle में खड़ा हो जाएगा तो इसके यहां पर screen recording आपको कर लेना है screen recording save हो जाए उसके बाद जाना है आपको अपने वापस से editing software पर जैसे मैं आपको वापस से coin mask को open कर लेता हूँ देखे हमारा यहां तक work हो गया था अब आपको layer वाले option पर click करना है आपको अपने screen recording की हो तब कोई फालत हो की वह सेड हो गए हो तो यहां से remove हो जाएगी उसके बाद यहां पर देखे कर लिया उसके बाद आपको नीचे जाना है और यहां पर इसका green screen remove करेंगे उसके लिए chroma key का option दिया हूआ है इस पर click करके यहां से इसको enable कर देगे तोड़ा से इसको adjust कर लेंगे इसके बाद इसकी height को इस तरह से पढ़ा लेंगे इसको यहां पर अच्छे से बिठा देगे तो इस तरह से हमारी screen recording यह आ गई उसके बाद यहां पर layer वाले option पर click करेंगे media वाले option पर click करेंगे और जो दूसरी screen recording है उसको यहां पर लेकर आएंगे तो देगे मारे दूसरी screen recording यहां पर आ चुकिए अब आपको क्या करना है mixer वाले option पर click करके इसकी volume को zero कर देगे उसके बाद इसको करेंगे crop तो यहां से इसको इस तरह से crop कर लेंगे crop करने के बाद यहां पर नीचे जाएंगे chroma key को enable कर देंगे उसके बाद इसको तोड़ सा adjust कर लेंगे adjust करने के बाद इसकी भी तोड़ सी length को यहां पर height को बढ़ा लेंगे देखे इस तरह से height को बढ़ाने के बाद यहां पर देखे आपको यह देखना है कि आपको character कहां से चलना है start कर रही है यहां पर देखे आपको देखना है सबसे पहले तो character यहां से चलना है start कर रही है यहां से, तो यहां से cut लगाना है, तो cut लगाने के लिए आपको क्या करना है, इस red line को यहां पर रखेंगे, और इस screen recording को select करके रखेंगे, और केची वाले option पर यहां से split कर देंगे, अब यहां पर cut लग चुका है, दो पार्ट हो चुके, पेले वाला जो पार्ट है, वो बे split, split करने के बाद यहां पर देखें, इस वाले character को तो उठा कर रख देंगे, उपर एक साइड में, और जो दूसरी वाला screen recording है, उसको यहां पर, यानि दूसरी वाला जो part है, उसको select करेंगे, और इसको यहां पर इस तरह से रख देंगे, उसके बाद यह चावी वाला option है, इस पर click करेंगे, और इसको यहां पर दिदे से इस तरह से ले जाएंगे, और इस character को उठाएंगे, और इसके पास लाकर यहां पर रख देंगे, देखें, आपर इस तरह से रख दिया, अब देखें, आपका character को इस तरह से यहां पर आ रहा है, देखें, आपका character को यहां character आ चुका है अब आपका दूसरा character उपर है तो इसको क्या करना है इस पर set करना है तो इसके दूसरे बाट को उठा कर तोड़ा सा आगे लाइए आगे लाने के बाद यहां पर देखे क्या करना है या आपके जो character रोष्णी वो यहां पर इस तरह से आएगी उसके बाद यहां पर दूसरा character यहां पर इस तरह से तो इस तरह से आप इसको कट लगा सकते हैं उसके बाद आपर देखिए वो इस ओवर केसे करेंगें तो recording वाले option पर जाकर आप यहां पर अपना voice over कर सकते हैं जब voice over यहां पर complete हो जाए तो यह जो option है इस पर जाकर आप इसको save कर सकते हैं और अपने चैनल पर upload कर सकते हैं आपको Instagram पर key code और character का नाम दे दूँगा पहला option ही हो गया और दूसरा option ही है कि हमारे टेलेग्राम का चैनल नीचे दिया हो है जहां पर मैं हर तरह की character के key code और name वापर डाल देता हूं और character भी डाल देता हूं वापर तो आप हमारे टेलेग्राम चैनल को join कर सकते हैं और र जड़ष कर दिना